ये आपकी तरफ ऐसी ताकतों को खीट सकता है जिन्हें आप शायद संभाल नहीं पाएंगे। इससे जीवन अस्त व्यस्त हो सकता है। आप जो चाहे कर सकते हैं सिर्फ अपने साथ नहीं सभी लोगों के शरीर के साथ मिटल में एक तरह की ग्रहंड शीलता होती है। जो सवाल आपने मुझसे पूछा है उससे मैं आमतोर पर बचता हूँ। क्योंकि मैं आमतोर पर उन चीजों की बातें नहीं करना चाहता जो अभी आपके अनुभव में नहीं हैं। क्योंकि अगर मैं उन चीजों की बातें करूंगा जो आपके अनुभव में नहीं है तो उसका आप क्या करेंगे आप या तो मुझ पर विश्वास करेंगे या अविश्वास करेंगे विश्वास करके आप सच्चाए के करीब नहीं जा सकते नहीं अविश्वास करके आप सच्चाए के करीब जा सकते हैं है ना? आप जहां हैं वही रहते हैं पर आपको एक कहानी मिल जाती है यही वो गलती है जो हमेशा से होती आई है लोग लगातार उन चीजों के बारे में बात करते हैं तो आपके अनुभव में नहीं है पर अब सवाल ये है कि क्या ये सच है मैंने अपने अंगूठे पर अंगूठी पहनी हुई है वे इसे उतारने के लिए क्यों कह रहे हैं देखिए ये मानव शरीर एक मशीन है शायद आप शरीर से बहुत अधिक जुड़ाव और पहचान जुड़ रहे हों इसलिए आप ये नदेख पा रहे हों पर ये वाकई एक मशीन है है ना अगर आप आप में से कोई किसी सरजरी से गुज़रा है सरजरी के दौरान वे आपके साथ वैसा ही बरताव करते हैं जैसा वे गराज में कार के साथ करते हैं वे आपको नीचे रखते हैं और डाडाडा वे आपको साफ करते हैं खोलते हैं चीरते हैं और वापस जोड़ देते हैं वे आपको एक मशीन ही मानते हैं कई लोगों के लिए सरजरी अपमांजनक अनुभव है क्योंकि अचानक आपकी सभी छोटी-छोटी संबेदनाएं खत्म हो जाती हैं वे आपको खोलते हैं और बंद कर देते हैं जैसा वे सोचते हैं इसे करना चाहिए क्योंकि बस ये एक मशीन है और इसमें कई संब्भावनाएं मौजूद हैं जैसा कि मैंने कहा योग विज्ञान में शरीर को परमात्मा तक ले जाने वाली सीड़ी माना जाता है अगर आप इसे ठीक रख पाएं तो ये एक जबरदस्ट मशीन है अभी आप इसके बहुत ही छोटे हिस्से का उप्योग कर रहे हैं बहुत ही छोटा हिस्सा ये एक हवाई जहाज है जिसे आपने कार बना लिया है आप समझें हवाई जहाज को कार बना लिया जाए तो दो पंक इमारतों, लैंप पोस्ट और हर चीज से टकराएंगे ये आपको पसंद नहीं आता तो आप पंक काट कर उसे ड्राइव करते हैं कटे हुए पंकों माला हवाई जहाज वाकई एक अद्भुद बस है हाँ आप बहुत खुश हैं आप सोचते हैं मैं एक अच्छी बस चला रहा हूँ पर एक पाइलिट जो प्लेन उडाता है वो कटे पंकों वाला विमान देखकर रोने लगेगा हाँ आज का योग और लोगों का रहन सहन देखकर मुझे ऐसा ही लगता है क्योंकि ये बिलकुल अलग तरह से हो सकता है जो आपकी कलपना से परे है देखिए अगर मैं गहराई में बताऊंगा तो कोई भी समझदार व्यक्ती इस पर विश्वास नहीं करेगा अगर कोई मुझे बताता तो मैं इस पर विश्वास न करता पर ये मेरे लिए रोज मर्रा की सच्चाईया है कई चीज़ें अभी और इसी जगह आपके जीवन के कई आयाम है पर वे आपके अनुभव में नहीं है मैं भौते क्या बाहरी सच्चाईयों की बात कर रहा हूँ न की दूसरी चीज़ों की यहां अभी इसी कार्यक्रम में भौते क्या बाहरी सच्चाईयों के कई स्तर हैं यहीं कई तरह की चीज़ें हो रही हैं इस दुनिया की कई सारी परते हैं एक के अंदर एक इस ब्रह्मान के कई स्तर या कई परते हैं आज आधुनिक विज्ञान ये पहचान रहा है आप जानते हैं वे कह रहे हैं की कई सच्चाईयों हैं जो एक के अंदर एक मौजूद हैं यह सच है तंत्र विद्या बस एक तक्नीक है कुछ साल पहले जो हमें असंभव लगता था वो आज सच हो गया है, है न? ठीक उसी तरह तंत्र विद्या एक अलग आयाम की तक्नीक है, पर भौतिक ही है ये बाहरी तल पर ही है, पर भौतिक तका एक अलग स्थर है, वो बाहरी स्थर नहीं जिसे आप जानते हैं तो अंगूठे पर अंगूठे पहनने से क्या होगा? ये आपकी तरफ ऐसी ताकतें खीट सकता है, जिन्हें आप शायद संभाल नहीं पाएंगे, जिससे जीवन अस्थ व्यस्थ हो सकता है अगर आप कुछ स्थानों पर जाते हैं या कुछ प्रकार की ताकतें अकर्शित करते हैं, तो आपका पूरा जीवन खराब हो सकता है क्योंकि जैसे ही आप अंगूठे पर मेटल पहनते हैं, वे मान लेते हैं कि आप उन्हें चाहते हैं यानि जैसे अगर आप अपने दिमाग से एक एंटीना जोड़ लें, तो आपको कैलिफोर्निया का हर रेडियो स्टेशन जेलना पड़ेगा आप वो चीजें नहीं सुनना चाहतें, तो आपको एंटीना हटाना होगा है न? ये भी ऐसा ही है मेटल में एक ग्रहंट शीलता होती है और एक असर होता है, तो उसका उपयोग कुछ तरीकों से होता है तो ये हमेशा से तै रहा है कि अंगूठी अनामिका उंगली पर पहननी चाहिए पर दुन्या में इसे रिंग फिंगर माना गया है आप इसे संजोग मानते हैं? नहीं ऐसा नहीं है अनामिका उंगली में यहां से यहां तक सारा भौतिक ब्रम्हान यही है ये कंप्यूटर के माउस की तरह है अगर आप बस ऐसे करें तो आप खुद को एक आयाम से दूसरे आयाम में ले जा सकते हैं आप इस शरीर में सब कुछ कर सकते हैं अपनी अनामिका उंगली से और ना सिर्फ अपने शरीर के साथ सभी के शरीर के साथ आप अपनी अनामिका से जो चाहे कर सकते हैं योग में अनामिका उंगली का एक पूरा विज्ञान है अनामिका को आपकी हर चीज की चापी माना जाता है अनामिका पर कोई धातू पहनना महत्वपून हो गया क्योंकि ये सिस्टम में स्थिर्था लाने का एक सरल तरीका है अनामिका पर कोई धातू पहनने से सिस्टम बहुत स्थिर रहता है अगर आप इसे कहीं और पहन ले आजकर लोग हर जगा पर धातू पहन रहे हैं उससे वैसी चीज़े होंगी उसका अपना असर होगा इससे कुछ तै नहीं हो जाएगा वे चीज़े पहन कर भी लोग काफी ठीक रहे सकते हैं ये ऐसा ही है जैसे अपनी कार को बिल्कुल सपाट बना कर चलाना कार तो चल जाएगी पर सामान्य से दो गुना ज्यादा पेट्रोल की खपत होगी नँग वही बात है आप ऐसे जा सकते हैं और चीज़ों से टकरा सकते हैं पर बात यह है कि आप ठक जाएंगे जीवन की प्रक्रिया से खुशी और सहज़ता से गुजरने की बजाए आप गल्तियां करके खुद को ठका देंगे बस यही है सभी जीते हैं पर सभी आसानी से नहीं जीते हैं न है की नहीं बस इसलिए कि अगर आप सही काम नहीं करेंगे तो आपके साथ सही चीजें भी नहीं होंगी अंदर और बाहर कई आयाम है आयाम चाहे कोई भी हो आप सही चीजें नहीं करेंगे तो आपके साथ सही चीजें नहीं होंगी ऐसा ही है झाल झाल